जैसे ही समर आता है, खूबसूरत चेहरे को पिंपल्स दाग धब्बे भर देता है और जिनका स्किन ऑयली होता है वो तो काफ़ी परेशान हो जाते हैं, उनके फेस पे भर भर के पिंपल्स निकलता है। टीनेजर बच्चे भी परेशान रहते हैं पिंपल्स को लेकर के। पिंपल्स दो तरह के होते हैं और इस वीडियो में आप लोग को पूरा डिटेल में बताऊंगी कि आखिर फेस पे पिंपल्स होता क्यों है। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि वीडियो पर आप लोग बने रहिएगा। जिनको भी फेस पे दाने और पिंपल्स की समस्या है उनसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को फुल वॉच करें। इस वीडियो में आपको ऐसी जानकारी मिलेगी अभी तक इसके बारे में आपको किसी ने नहीं बताया होगा। और इस वीडियो में आपको एक ऐसा सीक्रेट भी बताऊंगी कि आप पिंपल्स से बच सकते हैं। अगर आपका स्किन ऑयली है, आपको बहुत ज़्यादा पिंपल्स की समस्या रहती है, आपको सिर्फ छोटा सा काम करना है, उसके बाद से आपके फेस पे कभी पिंपल्स होगा ही नहीं। हम सभी इसी तलाश में रहते हैं कि कोई ऐसा तरीका मिल जाए कि रातों रात पिंपल्स छू मंतर हो जाए। तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किए हैं। इस वीडियो में आपको ऐसा नुस्खा बताऊंगी कि रातों रात आप पिंपल्स को खत्म कर पाएंगे अपने फेस से। तो वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। चलिए देख लेते हैं कि किस तरीके से इसे बनाना है। इस नुस्खा को बनाने के लिए आपको लेना है पुदीने का पत्ता। पुदीने का पत्ता आपको बिल्कुल फ्रेश लेना है। अभी आप लोग देख सकते हैं कि मेरे गमले का पुदीना है, बिल्कुल फ्रेश है। तो आपको इस नुस्खा को बनाने के लिए फ्रेश पुदीना ही लेना है। तो आप 10 से 15 पत्ता लेकर अच्छे से उसे धुल लीजिए पानी से, ताकि उसमें जो मिट्टी लगा हो साफ हो जाए। अब आपको करना क्या है कि इसका पेस्ट बनाना है। तो अभी आप लोग देख सकते हैं कि जो पुदीना था उसका मैं पेस्ट बना ली हूँ। अब इसमें आपको क्या ऐड करना है, आप लोग से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो पर आप लोग बने रहें। मेरे पास बहुत सारा कमेंट आ रहा था कि आप पिंपल्स पे कोई वीडियो बनाइए, मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गई हूँ। तो इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिए, मैं गारंटी देती हूँ कि आपके फेस के पिंपल्स गायब हो जाएगा। अब इसमें आपको ऐड करना है आधा चम्मच हल्दी और आधा चम्मच ही नीम का पाउडर है। जितना भी इंग्रेडिएंट का यूज मैं कर रही हूँ सारे पिंपल्स को ख़त्म कर देगा। उसके बाद मैं इसमें ले रही हूँ आधा चम्मच शहद। शहद आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। देखिए, अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा पिंपल्स की प्रॉब्लम है, फेस पे छोटे-छोटे दाने हैं, आप इसमें एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी का पाउडर ऐड कर अच्छे से पेस्ट बनाकर पूरे फेस पे लगा लीजिए। अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा पिंपल्स है, छोटे दाने की समस्या है, जैसे कि घमौरिया हो जाता है, तो उस केस में आप पूरे फेस पे लगा लीजिए। आपको सिर्फ एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी का पाउडर ऐड करना है, उसके बाद फेस पे लगा लेना है। पिंपल्स दो तरह का होता है, एक होता है कि बहुत ज़्यादा दर्द करता है और एक सिंपल दाना की तरह होता है। तो आगे बताऊंगी कि किस तरीके से आपको इसे यूज करना है अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा पिंपल्स की समस्या है।
इस रेमेडी को लगाने से पहले आपको अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लेना है। फेस वॉश से पहले क्लीन कर लीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है कि गर्म पानी लेकर हल्का गुनगुना रहना चाहिए पानी, उसमें एक हैंकी को डुबोकर अच्छे से फेस को क्लीन कर लीजिए। आपके फेस पे पिंपल्स बहुत ज़्यादा हैं तो इस तरीके से आपको फेस क्लीन करना ज़रूरी है। फेस को अच्छे से क्लीन करने के बाद इसे आपको अपने फेस पे लगा लेना है। तो किस तरीके से लगाना है आपको, जिस तरीके से मैं लगा रही हूँ डॉट डॉट करके, उसी तरीके से आपको पिंपल्स पे ही लगाना है। आपके फेस पे बहुत ज़्यादा दाने की समस्या है, पिंपल्स है, तो आप इसमें एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी का पाउडर ऐड करके पूरे फेस पे लगा लीजिए। लगाने के बाद आपको 10 से 15 मिनट छोड़ देना है। उसके बाद से ठंडे पानी से धुल लेना है। फेस पे पिंपल्स होने के बहुत सारे कारण हैं, जैसे कि धूल, मिट्टी, प्रदूषण, जिसकी वजह से चेहरे पे गंदगी जम जाती है और इससे फेस पे पिंपल्स आने की संभावना बढ़ जाती है। तो जितना हो सके आप अपने फेस को क्लीन रखिए। जिनका स्किन ऑयली है वो लोग अपने फेस की केयर थोड़ा ज्यादा करें तो उनके फेस पे पिंपल्स की संभावना नहीं होगी। जो टीनेजर बच्चे हैं उनको भी बहुत ज़्यादा पिंपल्स की दाने की प्रॉब्लम होती है, तो उनका तो हार्मोन्स चेंज होता है, उसके वजह से फेस पे बहुत ज़्यादा पिंपल्स आने लगता है। बच्चों के लिए तो मैं एक ही बात बोलूँगी कि जितना हो सके फेस को अच्छे से क्लीन रखें, केमिकल प्रोडक्ट से दूरी बनाएं, तो आपके फेस पे पिंपल्स कम निकलेगा। तो अभी आप लोग देख सकते हैं कि जिस तरीके से मैं अपने फेस पे लगा रही हूँ, मेरे फेस पे पिंपल्स की प्रॉब्लम नहीं है। आप सभी के साथ मैं शेयर भी करती हूँ कि मेरा जो स्किन है बहुत ज़्यादा ऑयली है, लेकिन उसके बाद भी मेरे फेस पे पिंपल्स नहीं होता है। तो उसका कारण क्या है, मैं अपने स्किन की अच्छे से साफ सफाई करती हूँ, जिसके वजह से मेरे फेस पे पिंपल्स की प्रॉब्लम नहीं होती है। तो अगर आपका स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है तो आप अपने स्किन की ज़्यादा से ज़्यादा सफाई करके रखें, फेस पे ऑयल इकट्ठा ना होने दें, तो आपके फेस पे पिंपल्स नहीं होगा। मेरे फेस पे अच्छे से लग गया है, मैं आप लोग को लगा करके दिखाई हूँ ताकि आप लोग का डाउट भी खत्म हो जाए किस तरीके से आपको लगाना है। तो इसे लगाकर आपको छोड़ देना है एक घंटा के लिए। एक घंटा के बाद ये बिल्कुल ड्राई हो गया है। अगर आप कंफर्टेबल हैं ओवरनाइट के लिए इसे छोड़ना चाहते हैं, आप पिंपल से परेशान हो गए हैं, तो इसे ओवरनाइट के लिए छोड़ दीजिए लगा करके, कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। आपके फेस का पिंपल्स रातों रात दब जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा और कोई निशान भी नहीं छोड़ेगा। तो अब आपको करना क्या है कि एक गीले हैंकी से पूरे फेस को अच्छे से क्लीन कर लेना है, जिस तरीके से मैं क्लीन कर रही हूँ। इसको लगाने के बाद तीन चार घंटा तक आप कोई भी फेस वॉश का यूज ना करें और आपको रोज एक बार इसे जरूर लगाना चाहिए। आप नाइट में लगाना चाहते हैं तो अब तो और अच्छा है। क्या आप सभी को पता है कि ज़्यादा कॉफ़ी पीने से भी फेस पे बहुत ज़्यादा पिंपल्स होने लगता है। तो अगर आप कॉफ़ी के शौकीन हैं तो पीजिए कॉफ़ी, लेकिन कम मात्रा में पीजिए। तो इस तरीके से फेस को क्लीन कर लेना है। उसके बाद से आपको फेस को अच्छे से ठंडे पानी से धुल लेना है। पहले आपको हैंकी से क्लीन करके फेस को ठंडे पानी से धुल लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है कि फेस पे बर्फ लगाना है आपको।
आप लोग देख सकते हैं कि मेरा स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है, लेकिन मेरे फेस पे आपको एक दाना भी नहीं दिखाई देगा। pimples तो बहुत दूर की बात है। क्यों? क्योंकि मैं अपने स्किन की सही तरीके से केयर करती हूँ, देखभाल करती हूँ। पहले मेरे फेस पे बहुत ज़्यादा pimples निकलता था, जब मैं अपने स्किन की सही तरीके से देखभाल नहीं करती थी तो इसी नुस्खा को यूज करके मैं अपने pimples को ख़त्म भी कर देती थी रातों रात। तो आप लोग को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। आप मेरे चैनल पे पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। मेरा कोई भी वीडियो आप लोग को अच्छा लगता है तो उसे फ्रेंड और फैमिली में ज़रूर शेयर करें। मैं आप सभी से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।